ओम नमो नारायण मित्रों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातक के ऊपर मंगल ग्रह के राशि परिवर्तन के कारण लगातार डेढ़ महीना कैसा प्रभाव रहने वाला है। मंगल ग्रह व्यवसाय, साहस और पराक्रम के कारक हैं, तो वहीं इन्हें ज्योतिष में सेनापति की उपाधि दी गई है। मंगल देव 16 अगस्त 2020 रात्रि आठ बजकर सैंतीस मिनट से मीन राशि से निकलकर अपनी स्वयं की राशि मीन राशि में गोचर करेंगे। मेष राशि में भाद्रपद कृष्ण पक्ष के महीने की यानी द्वादशी तिथि को सात बजकर सत्ताईस मिनट पर मंगल ग्रह बृहस्पति की मीन राशि से निकलकर अपनी स्वयं की राशि मेष राशि में गोचर करने वाले हैं। दोस्तों, मंगल ग्रह 10 सितंबर 2020 तक आपके एकादश भाव में रहेंगे। अगर हम आपको दूसरे शब्दों में कहें तो आपका इंतजार खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। मिथुन राशि वालों, आपको बड़ी सफलता मिलेगी और बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली है। आपकी कुंडली में मंगल ग्रह मेष राशि में एकादश भाव में यानी लाभ भाव में स्थित रहेंगे और लाभ भाव में मंगल ग्रह का स्थिति रहना रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में ज़बरदस्त लाभ देखने को मिलेगा। अगर आप बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में आप कई गुना यानी यहाँ पर लाभ दे कमा सकते हैं। पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो तालमेल बनाकर रखेंगे तो निश्चित तौर पे आपको लाभ ही लाभ दिखाई देगा। इस दरमियान आप यात्राएं भी कर सकते हैं और उन यात्राओं से आपको लाभ मिलेगा, पिता का सपोर्ट मिलेगा। पिता के आशीर्वाद से आप अपने कार्य क्षेत्र में तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। साथ ही साथ सामाजिक क्षेत्र में कोई बड़ा काम कर सकते हैं। मिथुन राशि वालों, मंगल का यह राशि परिवर्तन आपके लिए कानूनी अड़चने अगर कोई पहले से चली आ रही थी तो उसमें आपकी विजय होगी। यहाँ पर लंबी यात्राओं से आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर दोस्तों की जो संख्या होगी वो ज़्यादा तो नहीं होगी, लेकिन जो लोग आपके दोस्त रहेंगे वो आपका सपोर्ट करेंगे, लेकिन फिर भी आपको सावधानी पूर्वक ही आगे बढ़ना है। लेन देन के मामले में आप सावधान रहें। हालांकि आपको आपके मित्रों से सहयोग प्राप्त होगा। अगर आप पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो लाभ जरूर होगा और अपने कार्यक्षेत्र में व्यवसाय को तेज़ी से आगे बढ़ाने में सफल रहेंगे। इन दिनों में जो पारिवारिक माहौल रहेगा वो भी आपके लिए बेहतर रहेगा। लेकिन अगर हम और ज़्यादा बात करें आपके कार्यक्षेत्र और व्यवसाय की, तो देखिए मंगल का यह जो राशि परिवर्तन 16 अगस्त 2020 से हो रहा है, यह मिथुन राशि वालों आपके कार्यक्षेत्र में करियर में यानी कि पद प्राप्ति के योग बन रहे हैं। वहीं पर आप अपने बॉस से और आपके जो सहकर्मी रहेंगे उनका सपोर्ट मिलेगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें मिथुन राशि वालों, आपके लिए मंगल के जो राशि परिवर्तन है, मिथुन राशि वालों आपके लव लाइफ की बात करें, आपके पारिवारिक संबंध कैसा रहेगा, धन का लाभ होगा या फिर धन की हानि, कैरियर इत्यादि कैसा रहेगा, तो आइए इन सब के बारे में भी आइए हम विस्तार से जान लेते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं आपका स्वास्थ्य कैसे रहने वाला है। मिथुन राशि वालों, आपके स्वास्थ्य पर अगर नज़र डालें तो कोई बहुत बड़ी समस्या इस दौरान दिखाई नहीं देती, बल्कि इस दौरान आप काफ़ी अच्छे रहेंगे।
और आपका स्वास्थ्य भी मजबूत रहेगा। लेकिन थोड़ी बहुत आपको परेशानी, चूँकि बृहस्पति का प्रभाव और मंगल ग्रह का प्रभाव थोड़ी सी बहुत परेशानी आप पर डाल सकती है, जैसे त्वचा में जलने का दाग, चप, चोट चपेट के निशान आ सकते हैं, या फिर वाहन चलाते समय थोड़ा अलर्ट रहें। स्किन एलर्जी भी हो सकती है, बाई आँख में परेशानी हो सकती है, घुटनों से नीचे परेशानी हो सकती है और आपके पेट में समस्याएँ आ सकती है, कानों में दिक्कत आ सकती है जिससे आप परेशान हो सकते हैं। इन सभी समस्याओं के प्रति आपको आगाह किया जाता है, इनसे बचने का प्रयास आप अवश्य करें। इसके अतिरिक्त आपका स्वास्थ्य काफ़ी उत्तम रहेगा। नियमित रूप से योगाभ्यास जरूर करें। आप अपने बढ़ी हुई जिम्मेदारियों से थोड़ा परेशान जरूर हैं, क्योंकि घर में यानी घरेलू खर्चा ज़्यादा बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी कोई आपको ज़्यादा तो नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी राहत मिलेगी, यानी कि आपको 25 अगस्त के बाद राहत मिलेगी। किसी भी काम को लापरवाही से ना करें, अन्यथा नुकसान भी हो सकता है। मिथुन राशि वालों, आप अपना काम कुशलतापूर्वक पूरा करें, जिम्मेदारियों के साथ करें, लाभ अवश्य होगा। आप अपने स्वास्थ्य पर पूर्ण रूप से ध्यान जो पहले नहीं दे पा रहे थे, इसलिए आप अपने स्वास्थ्य पर परेशानी आए दिन झेलते थे, लेकिन अब आप धीरे-धीरे फिट रहने के लिए ज़रूर सोचेंगे और इससे सकारात्मक बदलाव आएगा। अब बात करते हैं आपके लव लाइफ की, तो यहाँ पर मिथुन राशि वालों, पारिवारिक जो संबंध रहेगा आपका और लव लाइफ कैसा रहेगा, तो देखिए हाल फिलहाल में आपने जिससे मुलाकात की है, जो आपके लव लाइफ यानी लव पार्टनर हैं, उनसे मिलने के लिए उत्साहित हैं, लेकिन आपके छवि में थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। किसी तीसरे पक्ष की वजह से आपके छवि में थोड़ा बहुत नुकसान हो सकता है, परेशानी हो सकती है। तीसरे पक्ष की सलाह से कोई ऐसा काम ना करे। हालांकि आपके लव पार्टनर आपके प्रति आकर्षित और आपका सहयोग दे रहे हैं। प्रेम जीवन में यानी कि प्रेम जीवन में तमाम खुशियां हैं, आपके पक्ष में हैं और यहाँ पर आपका सपोर्ट भी कर रहे हैं आपके लव पार्टनर। और इस दौरान अगर पिछले काफ़ी दिनों से आपके प्रीतम के बीच कोई तनाव चला आ रहा था तो इस दौरान समाप्त हो जाएगा। रोमांटिक पल भी बिताने का पल मिलेगा, जिससे आपकी लव लाइफ में खुशी के पल आएंगे। लेकिन फिर भी तीसरे पक्ष को ना आने दें, नहीं तो विवाद की स्थिति बन सकती है पुनः। मंगल का यह जो राशि परिवर्तन 16 अगस्त को हो रहा है, तो यहाँ पर मिथुन राशि वालों आपके लिए अभी तक जो आप सिंगल थे, जिन लोगों के लिए, उनके आपके जीवन में किसी खास व्यक्ति की दस्तक हो सकती है। यदि आप शादीशुदा हैं तो आप बात करते हैं आपके यानी कि वैवाहिक जीवन की, तो देखिए बात का बतंगड़ बनाने से थोड़ा सा बचना होगा, क्योंकि आप माहिर बहुत हैं, आप थोड़ा झूठ भी बोलते हैं अपने जीवन साथी से, तो ऐसी चीज़ों से बचना होगा। तो यहाँ पर बस आपको धैर्य बनाए रखना है, क्रोध नहीं करना है अपने जीवन साथी के साथ, क्योंकि गुस्से की जो संभावना है आपके विवाद को बढ़ा सकती है और आपके जीवन साथी इसमें आपका सपोर्ट भी कर रहे हैं, आपका चूँकि इसमें आपके चाहे व्यवसाय में हो, चाहे आपके कार्य क्षेत्र में हो, आपका सहयोग कर रहे हैं, आपकी कद्र कर रहे हैं, आपका मान सम्मान भी बढ़ा रहे हैं और अपने जीवन साथी के द्वारा आप धन अर्जित भी कर पाएंगे, यानी चीज़ें आपके पक्ष में हैं। और जीवन साथी के साथ कहीं दूर घूमने जाकर आपसी विवाद को, जो छोटा मोटा विवाद होगा उसे दूर करने की कोशिश करेंगे और मौका भी मिलेगा आपको घूमने फिरने का, मन नहीं बहलाने का, मन भी बहल जाएगा और घूमने फिरने का एक मौका मिलेगा। अब बात करते हैं आपके धन लाभ की या फिर धन की हानि होगी, आपकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी। तो मिथुन राशि वालों, आप अपने कार्य क्षेत्र में यानी कुछ बदलाव देखने को मिलेगा, जो काफ़ी समय से यानी आपके कार्य क्षेत्र में, आपके व्यवसाय में मंदी का दौर चला रहा था, वो मंदी का दौर अब खत्म होगा। यहाँ पर आप अपने कार्यक्षेत्र को आगे बढ़ाने में सफल रहेंगे, नए नए आइडिया आपके दिमाग में आएगा और जो समस्या थी उस समस्या का समाधान भी निकालेंगे। जोखिम भरे कदमों से आप आगे बढ़ेंगे और आप जोखिम उठाते हैं तो आपको सफलता भी इसमें मिलेगी। उम्मीद से कहीं ज़्यादा यहाँ पर मान सम्मान मिलेगा और पद या प्रतिष्ठा की प्राप्ति भी हो सकती है। अगर आपके नौकरी में कोई या मान लीजिए प्रमोशन रुका हुआ था तो वो भी आपको प्राप्त होने के योग बन रहे हैं। यहाँ पर आपको यानी किसी खास व्यक्ति से ऐसे मुलाकात हो सकती है जो आपके कार्य क्षेत्र में आपका सहयोग देगा। यहाँ पर महिला के द्वारा भी आपको लाभ होगा। अगर मान लीजिए महिला सहकर्मी हैं, किसी के कर्मचारी हैं, यानी कोई बड़े पद पर अधीनस्थ हैं, तो उनसे आपको यानी कि सपोर्ट मिलेगा और उनके व्यवहार से आपका सारा काम भी बनेगा और आप अपने व्यवहार में थोड़ा सा बदलाव लाते हुए यहाँ पर सारे कामों को समय पर अगर आप करते हैं तो आपके वरिष्ठ अधिकारी पूरी तरह से आपके पक्ष में रहेंगे। हालांकि कुछ सहकर्मी आपके विरुद्ध जाकर आपकी राह में रोड़े डाल सकते हैं, इनसे आपको सावधान रहना होगा। व्यवसायी लोगों के लिए भी ये महीना काफ़ी ठीक ठाक रहेगा। हालांकि आप अगर कोई ऐसा व्यापार करते हैं जिससे कि व्यापार में थोड़ी बहुत यानी कि अड़चने आ सकती है, तो आपको यहाँ पर जैसे कि सोने चांदी के व्यापारी हैं, लोहे के व्यापारी हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पर उनको मंदी का दौर झेलना पड़ सकता है, लेकिन रियल एस्टेट ज़मीन प्रॉपर्टी में आपको लाभ मिलेगा। तो कुल मिला के यहाँ पर अगर देखा जाए तो आपको लाभ ज़्यादा है और कई सारी खुशखबरियाँ, ये बड़ी खुशखबरियाँ आपको मिल रही है मंगल के राशि परिवर्तन से मिथुन राशि वालों। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।